हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब मस्त होंगे, बेस्ट होंगे। आ गई हूँ मैं फिर से एक नई वीडियो लेके, जिसमें मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स जिसको फॉलो करके आप अपने काम को और भी ज़्यादा आसान बना सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करेगा और पसंद आएगा तो लाइक और फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्या है वो टिप्स एंड ट्रिक्स। तो सबसे पहले जो हमारा पहला टिप्स है वो है मसालों को लेके। इनका इस्तेमाल हम लोग रोज़ अपने खाने में करते हैं, लेकिन कई बार ये मसाले दानी में या फिर कंटेनर में ही ये रखे रखे ख़राब हो जाते हैं। ऐसा होता है ना कि कई बार हमें कहीं बाहर जाना होता है कुछ दिनों के लिए और जब इनको हवा नहीं लगती तो मसालों के अंदर या तो कीड़े लग जाते हैं या फिर जाले पड़ जाते हैं। तो ये ट्रिक बहुत ही काम आने वाली है। यहाँ यहाँ पर आपको क्या करना है, हमारे इस मसालों के साथ ही होता है नमक। तो आपको क्या करना है, इसी नमक से थोड़ा-थोड़ा नमक हर मसाले के डब्बे में डाल देना है और अच्छे से एक बार मिक्स कर लेना है। ऐसा करने से मसाले कभी ख़राब नहीं होंगे, जाले नहीं पड़ेंगे, कई दिनों तक मसाले एकदम ऐसे ही रहेंगे, ख़राब बिल्कुल भी नहीं होंगे। एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा, जब भी कोई चीज़ आप बनाएं तो नमक का ध्यान रखिएगा, क्योंकि नमक आपने पहले भी मसालों के अंदर मिला रखा है। टिप्स पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। अगली टिप्स देख लेते हैं, वो है फॉयल पेपर के डब्बे को लेके। अक्सर क्या होता है, जब इसके फॉयल पेपर ख़त्म हो जाता है तो हम लोग ये डब्बा फेंक देते हैं। आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं इन छोटे-छोटे चीज़ों को रखने के लिए, जैसे कि चम्मच हो गया, चाकू हो गया, फोक हो गया। अक्सर क्या होता है, देखिए आजकल त्यौहार का समय है तो जब हम सफाई करते हैं तो ये चीज़ें बहुत जल्दी गुम हो जाती हैं। तो आप इस तरह से इसके अंदर भर कर रख सकते हैं, जिससे कि ये गंदे भी नहीं होंगे, धूल मिट्टी भी नहीं पड़ेगा और खोएंगे भी नहीं। अगली ट्रिक आती है शैम्पू को लेके। तवे पे तो अक्सर हम लोग रोटियां बनते देखे हैं, लेकिन आज हम शैम्पू डालेंगे। अगर आप पाउच का इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक पाउच डाल दें, या फिर आप एक चम्मच के करीब इस तवे के ऊपर शैम्पू डाल दें, गैस ऑन कर देंगे। इस ट्रिक को ध्यान से देखिएगा, आपके घंटे को काम को मिनटों में करने वाला है। अब आपको क्या करना है, इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालना है और आधा चम्मच के करीब आपको नमक डाल देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, आधा नींबू का रस डालना है। नींबू नहीं है तो आप इसकी जगह सिरका, विनेगर भी डाल सकते हैं। अच्छे से आपको इसमें उबाल लाना है। हमने यहाँ पर आधा नींबू का रस डाल दिया है। अच्छे से उबाल जब आ जाए तब आप क्या करें, इसे किसी दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लें। और उसके बाद आपको इसके अंदर आधा चम्मच खाने वाला सोडा मिलाना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसका इस्तेमाल क्लीनिंग में कर सकते हैं, जैसे वॉशरूम का टाइल्स हो, फ्लोर हो, उस पर आप क्लीनिंग की तरह इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई भी आप ब्रश ले लें या फिर स्क्रबर ले लें, उससे आप टाइल्स को, फ्लोर को अच्छे से क्लीन कर लें। बस ध्यान रखिए, इसका इस्तेमाल आपको गर्म ही करना है, ठंडा नहीं करना है। थोड़ी देर में देखेंगे टाइल्स हो या फ्लोर हो, एकदम चमक जाएगा। इस ट्रिक को आप ज़रूर फॉलो करेगा, आप देखेंगे मिनटों में ही आपके टाइल्स बिल्कुल चमक जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं अगली ट्रिक क्या है, वो है डोरमेट को लेके। कई बार ऐसे डोरमेट होते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा हैवी होते हैं, इनको हमेशा धुलना तो आसान नहीं है। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, जो हम कपड़े धुलने के लिए ब्रश का इस्तेमाल करते हैं उसी से आप इस डोरमेट के ऊपर इस तरह से ब्रश मार देंगे। आप देखेंगे जो भी इससे गंदगी होगी वो बिल्कुल निकल जाएगी। आप यहाँ पर देख रहे हैं सारी गंदगी बाहर निकल गई है। इस तरह से कितनी भी हैवी आपका डोरमेट है आप उसको क्लीन कर सकते हैं। यहाँ पर ये अच्छे से क्लीन हो गया है। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं हमारा अगला ट्रिक क्या है, वो है गरम मसाले को लेके। अक्सर क्या होता है, कोई भी ऐसी चीज़ हम बनाते हैं जिसमें हम ये खड़े मसाले का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हम क्या करते हैं जब मार्केट से लेके आते हैं तो इसको ऐसे ही किसी भी कंटेनर में स्टोर कर लेते हैं, जिससे क्या होता है मॉइस्चर की वजह से इसमें कीड़े लग जाते हैं और ये जो हमारा गरम मसाला है वो ख़राब हो जाता है। तो कीड़े ना लगें और ख़राब ना हो तो उसके लिए आपको क्या करना है, जब भी आप गरम मसाला मार्केट से लेके आएँ तो सबसे पहले किसी प्लेट में रखकर या तो आप उसे धूप दिखा दें या फिर आप इसे कढ़ाई में डालकर हल्का सा गरम कर लें, उसके बाद ही किसी कंटेनर में स्टोर करें। ऐसा करने से आप देखेंगे मसाले कभी ख़राब नहीं होंगे। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमारी अगली ट्रिक क्या है, वो है साबूदाने को लेके। अक्सर क्या होता है, जब भी हम साबूदाने का खीर बनाते हैं या फिर खिचड़ी बनाते हैं तो आपने देखा होगा बहुत ही ज़्यादा चिपचिपी हो जाती है। तो आपको क्या करना है, जब भी आप खीर बनाएं या फिर खिचड़ी बनाएं उससे पहले साबूदाने को आपको दो से तीन बार पानी से अच्छे से क्लीन कर लेना है, क्योंकि इसके अंदर बहुत अधिक मात्रा में स्टार्च होता है। तो दो से तीन बार पानी से ज़रूर क्लीन करें जिससे कि वो निकल जाए। उसके बाद ही आप इसे फुला कर रखें जिससे कि आपकी खिचड़ी एकदम खिली खिली बनेगी। इनमें से कौन सी टिप्स आपको पसंद आई तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आप मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you दोस्तों।